नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग? प्यारे दर्शकों, आप सभी लोगों को मालूम होगा, अगर आप तंत्र लाइन में रुचि रखते हैं, एक थोड़ा सा भी अगर आपको इसके प्रति लगाव है तो मालूम होगा, हम लोग जब जादू और तंत्र मंत्र की बात आती है, बंगाल का नाम आता है, आता है ना? लेकिन बंगाल में क्या आप लोगों को मालूम है कि अगर हंड्रेड परसेंट जो तंत्र मंत्र होता है उसमें से सिक्सटी परसेंट तंत्र मंत्र में पेड़ पौधों का इस्तेमाल किया जाता है, यानी उनसे सहायता ली जाती है, उन शक्तियों को एक्टिवेट किया जाता है। मैजिक, मैजिक उसे बोलते हैं जो आपके दिमाग को दो मिनट के लिए हैक कर दे, अरे ये कैसे हुआ, तीर के तरीके, उसे क्या बोलते हैं? मैजिक। तो <clears throat> आपको कभी-कभी नहीं मालूम रहता है कि हम कहीं रास्ते में जा रहे हैं, बाथरूम करना चालू किए, कहीं कहीं बाथरूम पेशाब लगा, आप गए, आपने बाथरूम ऐसी घास के ऊपर कर दिया, उस दिन ऐसा नक्षत्र है कि उस घास के ऊपर बाथरूम करने से आपको पांडु रोग, हार्निया और अंडकोश में प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन ज्ञान ही नहीं, तो इसलिए आप अज्ञानता में वहम हो, आप हो, कोई भी कर सकता है। हमारी माताएं बहनें हैं, वो भी बाहर जाती हैं, जाने के बाद कभी-कभी कुछ ऐसी स्थिति में रहती हैं जैसे पीरियड्स में, माहवारी में, वो कुछ ऐसे पौधे होते हैं कि माहवारियों में अगर आप उनको क्रॉस कर गए या उनसे आप उनको तोड़ लिए, टच कर दिए, तो आपको माइग्रेन, ठीक है, चिड़चिड़ापन, डर लगना और आपको लिकोरिया हो जाएगा। ऐसे में लोग क्या कहेंगे, तंत्र करा दिया गया, मंत्र करा दिया गया। फिर आप तांत्रिकों के पास दौड़ेंगे, फिर तांत्रिक क्या बोलेगा कि आपके ऊपर आपके भाभी ने, आपकी जेठानी ने, आपकी देवरानी ने, आपके जेठ ने ऐसा करा रखा, यानी अच्छा खासे परिवार का सत्यानाश करने में इनका बहुत बड़ा योगदान है आज के तांत्रिकों का। जो तांत्रिक बोले कि आपके घर के ने करा रखा, आपके पटीदारों ने करा रखा, आपके जेठ ने करा रखा, जेठानी ने करा रखा, हंड्रेड परसेंट समझ जाइए वो फेक है, फेक है, फेक है। ठीक है, ये रटी रटी रटाई बातें होती हैं, जैसे ज्योतिष की कुछ बातें होती हैं, वो आ, फील करोगे तो आपके ऊपर भी लागू होगा, अगले के ऊपर भी लागू होगा। उसी तरीके तंत्र में कुछ बातें होती हैं जो हर आदमी के पास बैठ जा गया, वो लौंग या चावल उठा के देखेगा, अच्छा तुमको ये तकलीफ है, कुछ दिन पहले तुम्हारे यहाँ लड़ाई हुई थी किसी से, तुम्हारे परिवार की एक महिला है बेटा जो तुम्हें देखना नहीं चाहती, वो चिढ़ती है, तुम हाँ बाबा हाँ, खोपड़ी बंदर ऐसा हिलाओगे, हाँ हाँ, बेवकूफ बनाएगा।
तो जब तक किसी का साक्ष्य या प्रमाणित ना हो जाए कि कौन मेरा शत्रु है, वो चाहे भाई बंधु, नाते, रिश्तेदार, अटीदार, पटीदार, कोई भी हो, किसी से वैर नहीं लेना चाहिए, किसी के ऊपर आप अपजस नहीं लगाना चाहिए। ये भी एक बहुत बड़ा पाप होता है। प्यारे दर्शकों, आज हम एक वीडियो जो बना रहे हैं ये अद्भुत है, धतूरे के पेड़ के ऊपर है, शंकर जी को प्रिय धतूरा, ठीक है। इसमें दो चीज रहती है, ध्यान रखना, किसी ने बताया नहीं होगा, मैं फिर बता रहा हूं। यूट्यूब पे मैं जो डालता हूं आप कहीं सर्च कर लेना, मुझसे पहले ना आप कहीं नेट पे देखेंगे ना किसी जगह देखेंगे, क्योंकि ये गुरु ज्ञान है, नेट वाला ज्ञान नहीं है। धतूरे पे क्या रहता? धात्री योगिनी। काले धतूरे पे बताओ, काले धतूरे पे क्या रहता है मालूम है? काले धतूरे पे रहते हैं छोटे काल मेव, छोटे काल मेव यानी कालदेव भी बोलते हैं। सफेद धतूरे पे धात्री। तो आज हम काले धतूरे की बात करेंगे। काला धतूरा अगर पहले से कहीं लगा हो उसी पे ये प्रयोग करना है, ये नहीं कहीं से उखाड़ के लाएं लगाएं तब हम प्रयोग करें। चूंकि जहां जन्म लेता है पौधा, ध्यान से सुनना मेरी बात, जहां जन्म लेता है शुरुआत होती तो पूरी उसकी ऊर्जा उसी पृथ्वी के पास रहती। वो आप जैसे उखाड़ के लाओगे तो कम से कम 120 दिन लग जाता है फिर से एक्टिवेट होने पे उस भूमि पर, तब जाके कोई साधना सफल होती। उसके बाद वहाँ कोई क्रिया करते हो तब सफल होती है। मेरी बात मेरे ख्याल से आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो ऐसा कहीं पेड़ मंदिर पे, शिवालय पे या कहीं जंगल में का, काला धतूरा का पेड़ दिख जाए, उसकी जो पहचान कैसे करें काला धतूरा की, उसकी जो टहनियाँ रहती बैगन के, बैगनी कलर नहीं तो उस तरीके से रहेगा, फूल भी हल्का बैगनी आएगा। बहुत छोटा सा ये प्रयोग है। इसको करने से आप देखेंगे कि आपकी जो भी मनोकामना होगी, ये सिर्फ आपकी मनोकामना, समाज की नहीं करेगा, ध्यान रखना, चूंकि आप कर रहे हैं, आप इसके मालिक हैं, ये आपकी मनोकामना पूर्ण करेगा। किसी भी कृष्ण पक्ष के मंगलवार से ऐसे वृक्ष के पास आपको नित्य जाना है, कोई बंधन करके नहीं जाना है, कोई नियम नहीं है, आप जैसे खा पी रहो खाते रहो, जो भी खाते पीते हो, एनीवे इस वृक्ष के पास जाना, इसके ऊपर सबसे पहले गाय के कच्चे दूध का छींटा देना है, दक्षिण मुख होके प्रणाम करना है, फिर गंगा जल छिड़कना है, फिर प्रणाम करना है, उसके बाद शहद छिड़कना है, फिर प्रणाम करना है, उसके बाद थोड़ी सी भस्म लेना है, उपले की भस्म अगर मिल जाए सबसे बढ़िया, उसको छिड़क देना है।
फिर एक काले रंग का रुमाल जैसा उस पर कहीं जैसे हम वस्त्र पहनाते हैं उस तरीके से ढक देना है। फिर एक सफ़ेद चंदन का टीका उसकी पत, सात पत्तियों पे लगाना है। फिर वहाँ पर काले कंबल का आसन लेके बैठना है और आपको ये मंत्र बोलना, ओम रुद्रात्मक, लिख लो, ओम रुद्रात्मक काल देव, ओम रुद्रात्मक काल देव मम अंग संग प्रत्यक्षम रूपे अप्रत्यक्षम रूपे मम सर्वकार सिद्धे सिद्धे कुरु कुरु महादेव वाचा। इस मंत्र की पांच माला आपको करना है। पांच माला बाद वहां पर धूप जलाकर, बाद में धूप जलाना, पहले नहीं, धूप जलाना है, फिर कच्चा दूध छिड़कना है और चले आना है। ये आप सुबह ब्रह्म मुहूर्त में करें तो अति उत्तम, नहीं सूर्य अस्त के बाद आप इसको कर सकते हैं। नियम जो भी हो एक हो। ऐसे आपको ग्यारह दिन जाना है। ग्यारहवें दिन उस पेड़ के पास से आपको आवाज आएगी। आवाज आए तो कहना महाराज मेरे साथ चलो, मेरे सभी कार्य को मुझे जो जरूरत पड़े, जो भी दिक्कत हो, मेरे कार्य कर दिया करो। मुझसे जो बच सकेगा मैं देता रहूँगा, जब तक मैं रहूँगा तब तक मेरे कार्य कर देना। मेरे बाद आप अपने धाम, अपने जो एक अपना जो स्थान होता है, धाम होता है, वहाँ वापस चले जाना। मेरे बच्चे या मेरे घर पर या मेरे रिश्तेदारों में किसी के साथ आपका वास नहीं होगा। ये कहने के बाद प्रणाम करना। वो बोल देंगे ठीक है। तो उस पौधे को उल्टे हाथ से एक बार में उखाड़ लेना, ताकत लगा के पानी डेली डालते रहना ताकि जड़ें कोमल हो जाएं, तो आप उखाड़ लेंगे। उस पूरे पौधे को लाकर बड़े सवा मीटर, सवा सौ नहीं सवा मीटर काले कपड़े में रखकर गांठ मारकर कायदे से, फिर दो तीन कपड़े से और लपेट दो ताकि उसके अंदर गांठ ना पड़े। फिर जब भी प्रयोग करना हो इस पोटली को सामने रखना, धूप बत्ती से लगाना, इसी मंत्र को आप जाप करना। मंत्र को 108 बार जाप करेंगे और अपना जो भी काम बोल देंगे वो कर देंगे। जब आपका काम हो जाए तो इसी पोटली पर गाय का दूध दे देना। आप इस प्रयोग को करिए, लाभ उठाइए। मेरे लायक कोई सेवा होगी तो एक अपना बेटा समझ के, अपना बालक समझ कर आदेश करिएगा। सुबह नौ से शाम को पाँच बजे के बीच कॉल रहती, संडे को हमारा ऑफिस बंद रहता। मैं दस तारीख से अट्ठारह तारीख तक का मैं बाहर रहूँगा, अयोध्या नहीं रहूँगा, तो कृपया कोई आए ना, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद।